अगर आपको मार्केट का कचौड़ी या समोसा खाना पसंद है तो एक बार इस रेसिपी को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको बाहर का कचौड़ी समोसा भी इसके आगे फीका लगेगा। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें आटा लगाना होगा। तो देखिए मैं यहाँ एक कप गेहूं का आटा ले रही हूँ। इसमें मैं डालूंगी आधा छोटा चम्मच करीब चिली फ्लेक्स, एक चम्मच करीब तेल और स्वाद अनुसार नमक। आप चाहें तो यहाँ आधा छोटा चम्मच अजवाइन भी डाल सकते हैं। चीज़ों को डालने के बाद एक बार हम इसी इसी तरीके से मिक्स करेंगे बिना पानी डाले हुए। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका थोड़ा सा सख्त आटा लगा के हम रेडी करेंगे। जिस तरीके से हम कचौड़ी के लिए आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरीके से इसका भी आटा लगा के हम रेडी करेंगे और इसे ढक के रख देंगे साइड में। तब तक हम ये स्टफिंग्स बना के तैयार करेंगे। स्टफिंग्स बनाने के लिए मैं यहाँ चार से पाँच उबले हुए आलू को अच्छे तरीके से छील के इसको मैश कर ली हूँ। मैश करने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च, तीखा आप अपने अनुसार रखें। अब मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और लास्ट में मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच के करीब चाट मसाला। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। अगर आपको चाट मसाला खाना पसंद नहीं है तो आप यहाँ अमचूर पाउडर डालें। मैं यहाँ बच्चों के लिए एक चीज़ क्यूब्स इसमें ग्रेट करके डाल रही हूँ। अगर आपको चीज़ पसंद नहीं है तो आप यहाँ पनीर डालें। अगर दोनों नहीं खाना पसंद करते हैं तो बस इसको आलू के स्टफिंग्स बना के तैयार करें। सभी चीज़ों को एक बार डालने के बाद इन्हें हम अच्छे तरीके से मिक्स करके साइड में रख देंगे। आटा भी पहले से थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है तो इसको इस तरीके से करके चारों तरफ फैला देंगे और इसे फैलाने के बाद अब मैं इसमें डालूंगी one fourth teaspoon baking soda. इसको हम पहले नहीं डाल सकते थे क्योंकि इस काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है आटा और इस स्टेज पे जब डालिएगा तो आटा बस जिस तरीके से हम गूँथे हुए थे उसी तरीके से आटा रहेगा। तो बेकिंग सोडा डालने के बाद इसको थोड़ा सा मसल ले ताकि बेकिंग सोडा अच्छे तरीके से आटे में फैल जाए। एक से दो मिनट ही टाइम लगेगा। अच्छे तरीके से आटे को मसल ले ताकि बेकिंग सोडा चारों तरफ अच्छे तरीके से फैल जाए। तो चलिए अब हम इसके लोई बनाएंगे। तो लोई जितना हम पूड़ी के लिए लोई बनाते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा या फिर छोटा रख सकते हैं, या फिर जितना शेप में मैं बना रही हूँ उतना भी बना के इसे आप तैयार कर सकते हैं। तो सारे आटे को इसी तरीके से सबसे पहले हम लोई बना लेंगे। देखिए मैं यहाँ सभी आटे के इसी तरीके से लोई बना ली हूँ। अब कुछ नहीं करना है, अब एक लोई ले लेंगे और लोई को लेने के बाद जिस तरीके से हम कटोरी का शेप देते हैं ना, बिल्कुल इसी तरीके से हम इसे कटोरी के शेप दे देंगे। दो अंगूठे के मदद से कीजिएगा, बहुत आसानी तरीके से आप बना लीजिएगा। तरीके से शेप देने के बाद इसके सेंटर में हम रखेंगे आलू का स्टफिंग्स। तो अच्छे तरीके से दो चम्मच भर के डालिएगा क्योंकि आलू का स्टफिंग्स है, हाथों से दबा के इसको अंदर कर दीजिएगा और इसको अच्छे तरीके से पैक करके और इसके जो ऊपर का एक्स्ट्रा आटा होगा वो आप निकाल दीजिएगा। अच्छे तरीके से घुमाते घुमाते गोल गोल बनाइएगा, इसको चपटा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। तो देखिए मैं इसमें सारे में आलू के स्टफिंग्स करके रेडी कर ली हूँ। तो चलिए अब इसे हम बनाते हैं। रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर रखेंगे पैन। अभी मैं गैस को ऑन नहीं की हूँ और इसमें मैं डालूंगी एक से दो चम्मच करीब तेल। और तेल डालने के बाद इसको हम अच्छे तरीके से फैला देंगे। चारों तरफ अच्छे तरीके से तेल को फैला दीजिएगा और इस स्टेज पे गैस को ऑन कीजिएगा। जब तक पैन एकदम हल्का गर्म हो तो हल्के गर्म में एक एक पीसेस को डालते जाइएगा।
थोड़ा थोड़ा स्पेस बनाते हुए सभी को डाल दीजिएगा और इसको डालने के बाद एक से दो मिनट के लिए गैस का फ्लेम एकदम हाई रखिएगा और हाई फ्लेम पे इसे हम नीचे से एक बार पकने देंगे। जब तक ये नीचे से पक रहा है तो एकदम हल्का हल्का सा तेल इसके चारों तरफ हम ऊपर से भी लगा देंगे। एक मिनट में ये नीचे से थोड़ा सा हल्का सिक जाता है, इसीलिए आप एक से दो मिनट के लिए गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखिएगा। इस स्टेज पे हम इसे बिल्कुल भी ढक नहीं सकते हैं। एक बार जब ये नीचे से सिक जाए तो बस इस तरीके से पैन को हिलाते रहिए और इन सभी को घुमाते रहिए। आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा एक बैच को पकाने के लिए, मतलब ये पूरी जितने भी पीसेज हैं इन सभी को पकाने के लिए आपको मुश्किल से छः से सात मिनट का टाइम लग जाएगा।
जाएगा।
आप इसे घुमा घुमा के पकाते जाइएगा, इनका कलर धीरे धीरे चेंज होने लगेगा और ये ऊपर से बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाएंगे। तो अब हम इस स्टेज पे इसे ढक देंगे। तो ढकने के बाद गैस का फ्लेम एकदम लो कर दे और लो फ्लेम पे इसे ढक के छोड़ दे करीबन तीन से चार मिनट के लिए, ताकि ये अंदर से बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाए। करीबन तीन से चार मिनट हो चुका है तो एक बार हम इसे चेक करेंगे। तो देखिए, अब देखिए आप ध्यान से देखिएगा ना तो एक एक पीसेज में बहुत अच्छे तरीके से दरार आ गया है। देखिए सारे थोड़े थोड़े से फटने लगे हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये नीचे से अब मतलब अंदर से बिल्कुल अच्छे तरीके से पक चुका है। तो फिर भी हम इसे ढक के छोड़ेंगे करीबन फिर से दो से तीन मिनट के लिए, ताकि हो सकता है अंदर से थोड़ा कच्चा भी हो तो बिल्कुल अच्छे तरीके से पक जाए। देखिए मुझे पूरा इसको पकाने में सात से आठ मिनट का टाइम लगा है और ये बहुत अच्छे तरीके से पक चुके हैं। तो देखिए कितने अच्छे से पके हैं, एक एक पीस देखिए बिल्कुल फट चुका है। तब हम इस स्टेज पे इस गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए मैं यहाँ एक उठा के भी दिखा रही हूँ। देखिए बिल्कुल आपको अंदर से कच्चा महसूस नहीं होगा, खाने पे भी ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। कम तेल में हेल्दी नाश्ता बनाइए, आपको बहुत पसंद आएगा। आप ध्यान से देखिएगा तो सभी पीसेस से दरार आ गया है, यानी क्रैक हो चुके हैं। तो अब आप समझ जाइए कि ये अच्छे तरीके से पक चुके हैं। तो लीजिए बन के रेडी हो गया है हमारा आज का चटपटा सा नाश्ता। तो आप इसे सुबह के टाइम पे भी बना के सर्व कर सकते हैं। साथ ना ही आपको कोई सब्जी बनानी होगी और ना ही कोई चटनी बनानी होगी। अगर आपको इस तरीके से खाना नहीं पसंद है तो आप बेशक किसी चटनी के साथ खा सकते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि मेरी आज की मज़ेदार रेसिपी आप लोग को कैसी लगी। तो खाइए पीजिए और इंजॉय कीजिए।